Hello everyone, my name is Vijayshree and electrical knowledge in Hindi channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा ट्यूटोरियल है उसमें हम पढ़ने वाले हैं what are the types of fans. तो fans के कितने टाइप्स होते हैं और कैसे वो एग्जैक्टली अप्लायंसेस यूज़ किए जाते हैं वो इस ट्यूटोरियल में हम देखने वाले हैं। सो, सबसे पहले हम देखते हैं ceiling fan. Ceiling fan आपने सबने ये जो नाम है वो सुना होगा, देखा होगा, सबके घर में लगा हुआ होता है। गर्मी हो, ठंडी हो, नॉर्मल डेज हो या फिर विंटर हो, समर हो, किसी भी सीज़न में ये fan हमारे घर में चालू रहता है। ये एक ऐसा कंसिस्टेंट यूज होने वाला अप्लायंस है, एक electrical डिवाइस है। तो ceiling fan, आप ceiling fan की जो इमेज है आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, कुछ इस तरीके से दिखता है, सबके घर में होगा। तो ceiling fan एग्जैक्टली होता क्या है और ये काम कैसे करता है? अभी this fan is like the centre piece of a well set dinner table. अब ये सबको पता है कि एक सेंटर पीस की तरह, यानी कि रूम के बीचों बीच हम इस fan को वगैरह लगाते हैं ताकि इसकी जो हवा है वो पूरे रूम में वो अपनी हवा बिखेर सके। Since it's it is placed in the center of room on the ceiling, it must be eye-catching and yet functional at the same time. और इसीलिए लोगों ने उस पर लोगों का ध्यान जाना चाहिए और साथ ही साथ उसका ऑपरेशन भी उस तरीके से होना चाहिए। So there is no dearth of choices in styles and features of ceiling fans available today. बहुत ही वेरियस टाइप्स के जो ceiling fans है वो आजकल मार्केट में अवेलेबल है। ओके, उसके साथ साथ there are multiple multiple things to keep in mind when choosing the most suitable one. अब हमारे लिए बेस्ट ceiling fan कौन सा होगा, कौन सा हमारे लिए सूट करेगा, वो हमें ढूंढने की जरूरत होती है। So when it comes to choosing a fan, okay, we have to uh, you know keep multiple things in mind while choosing the fan. So सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा fan की साइज। तो fan की जो जो साइज है वो अप्रोप्रिएट होनी चाहिए हमारे रूम साइज से। तो रूम की जो साइज है उस रूम के साइज के अकॉर्डिंग हमारे fan की साइज होनी चाहिए। If your ceiling fan is ceiling fan height is higher than the normal, look at the lengthened drop rod, elegantly styled ones with decorative embellishments and chandeliers would complement your living room. अब ये इसमें बताया गया है कि हमारा जो ceiling fan होता है उसकी अगर हाइट, हमारे ceiling fan की अगर हाइट बहुत ही ज़्यादा लंबी है, यानी कि हमारा जो रूफ है, सपोज ये रूफ है, ये बहुत ज़्यादा हाइट पे है, तो हमें क्या करना है, जब हम ceiling fan लगाते हैं तब किसी इस तरीके के रॉड को हमें देखना है, जो कि रॉड का यूज हमें करना है जो कि हमारे ceiling fan को थोड़ा नीचे की तरफ लटका के रखे, सो that हमारे ceiling fan की हवा जो है हम तक आसानी से पहुंच सके।
तो बहुत ही अच्छी तरीके से जो डेकोरेट किए गए होते हैं या फिर बहुत ही इनोवेटिव तरीके से उसको स्टाइल किया गया होता है, ऐसे जो रॉड्स होते हैं जो कि हमारे ceiling fan की लेंथ को बढ़ा सके, तो इस तरीके से जो दिखने वाले जो रॉड्स होते हैं वो हमारे रूम को अच्छे तरीके से उसका जो लुक है वो कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं। So when it comes to ceiling fan, उसकी जो हवा है, उसका जो ऑपरेशन है वो इस तरीके से होना चाहिए कि उसकी जो हवा है वो पूरी रूम में वो इक्वल, uh, क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंटली इक्वल क्वांटिटी में हर जगह उसकी जो हवा है वो फेंक सके। तो इस तरीके से ऑपरेशन करने वाला ceiling fan हमें हमारे रूम के लिए चूज करना है। उसके लिए पहले हमें हमारा रूम का डिजाइन देखना पड़ेगा। हमारे रूम का डिजाइन, हमारे रूम का लेंथ, उस हिसाब से फिर हम हमारे रूम के अकॉर्डिंग उसकी साइज जो है चूज कर सकते हैं और उसका ऑपरेशन, खास करके अच्छे ब्रांड वाले जो ceiling fans होते हैं वो मार्केट में अवेलेबल होते हैं, तो ऐसे अच्छे ब्रांड्स वाले ceiling fan को ही हमें खरीदना है when it comes to choosing a ceiling fan. Now the next one is table fan. अब ये है table fan. तो table fan इस तरीके से कुछ दिखता है, हम टेबल पे इसको लगा सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो table fan अगर बहुत ही पॉपुलर स्टाइल का जो है ये table fan जो है होता है। It can be placed on a table और दी फ्लोर। अब ये हम टेबल पे रख सकते हैं या फिर नीचे भी रख सकते हैं किसी फ्लोर पे, या फिर ये बेसिकली पोर्टेबल होता है, हम इसको उठा के कहीं भी लेके जा सकते हैं। और उसके साथ साथ just about on anything with the firm base, जो जिसका जो है फर्म बेस होता हो उस पर ये रख सकते हैं हम इस fan को, इस तरीके से हम इसको प्लेस कर सकते हैं। Sorry for the design, but या इस तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही पोर्टेबल होता है, इसको यूज करना उतना ही इजी होता है। So the remarkable thing about this kind of design is that you can direct the cool breeze in the direction you prefer and you can could, uh, you, you could even let it swing. अब ये जो table fan होता है इसकी जो uh, क्या कहते हैं डायरेक्शन है हम इसकी चेंज कर सकते हैं, इसकी डायरेक्शन हम हमारे हिसाब से चेंज कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये जो table fan इस तरीके से होता है ये स्विंग भी करता है, यानी कि अपने आप ये घूमता है left to right left to right, इस तरीके से ये स्विंग करता रहता है। आपने देखा होगा कि कई table fans जो होते हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से एवरी डायरेक्शन में जो है हवा फैलाते हैं और वो बहुत ही आ, क्या कहते हैं बहुत ही ज्यादा लेंथ जो है वो प्रोवाइड करते हैं when it comes to the swing. And you know you should not forget the best feature about this type of fan, it is portable. मैंने अभी बताया कि ये बहुत ही पोर्टेबल होता है, इसलिए वो बहुत ही इजी टू हैंडल होता है। They are sometimes referred to as a personal fans. Check out the range. अब इसकी जो रेंज है वो आपको चेक करनी है इसके चूजिंग के लिए, यानी कि जब आपको ये खरीदना होगा when it comes to choosing a table fan, इसकी रेंज जो है हमें देखनी पड़ेगी। और साथ साथ ये जो है बहुत ही समटाइम्स क्या कहते हैं इसको पर्सनल fan भी कह के रेफर किया जाता है, इसको पर्सनल fan भी बोला जाता है क्योंकि हम इसको अपने इंडिविजुअल यूज के लिए, अकेले के लिए भी इसको कहीं भी उठा के लेके जा सकते हैं। Okay, so this was table fan. The next one is tower fans. अब tower fan इस तरीके से कुछ दिखता है, ये बेसिकली uh, टावर की तरह इसका स्ट्रक्चर होता है, इसीलिए इसको tower fan बोला जाता है। So this types of fans mostly include added features like built in ionizers that purify the air. अब एयर प्योरिफिकेशन का सिस्टम भी इसमें होता है, एयर प्योरीफाई करता है। इसमें क्या लगा हुआ होता है, आयोनाइजर्स। ओके, इसमें आयोनाइजर्स लगे हुए होते हैं। And they come in compact and sleek designs, hardly occupy any floor space. तो ये जो आ, हमारे tower fans होते हैं ये क्या होते हैं, बहुत ही कॉम्पैक्ट होते हैं, कॉम्पैक्ट डिजाइन इसकी होती है। ओके, ये कॉम्पैक्ट होते हैं और साथ ही साथ बहुत ही मुश्किल से ये बहुत कम जगह जो होती है वो ऑक्यूपाई करते हैं, तो इसको ज़्यादा स्पेस नहीं लगती, स्पेस की इसको ज़रूरत नहीं होती, बहुत ही कॉम्पैक्ट और इसकी बहुत ही स्लिक डिजाइन होती है। They have to be placed on the floor and can be moved as needed. तो इसको जो है हम टेबल पे वगैरह नहीं रख सकते, उठा नहीं सकते, यानी कि बेसिकली मूव कर सकते हैं लेकिन ये पोर्टेबल नहीं होते और इसको हम table fan की तरह यूज नहीं कर सकते, जिसकी कोई भी फर्म स्पेस हो और उस उसके ऊपर हम बिठा दे ऐसा नहीं होगा। तो ये जो है हम इसको यहाँ से वहाँ यहाँ से वहाँ मूव कर सकते हैं, लेकिन इसको आ, एक जगह पे जो है प्लेस करना पड़ता है फ्लोर पे। उसके बाद आते हैं वॉल माउंटेड fans. तो वॉल माउंटेड fans कुछ इस तरीके से दिखते हैं। ये है वॉल माउंटेड fans. ये जो स्क्रीन पे आप इमेज देख रहे हैं ये इमेज है वॉल माउंटेड fans की। सो, ये जो वॉल माउंटेड fans होते हैं basically, sorry, okay, so in case of space with high or extremely uh, low ceilings, tight or compact areas, lack of hard wiring, you are looking at the wall mounted fans for looking for cooling. So जैसे ऐसी जगह जहाँ पे स्पेस की कमी है हमारे पास, ओके, स्पेस की हमारे पास कमी है, उसके साथ ही साथ ऐसी जगह जहाँ पे एकदम एक्सट्रीम लो सीलिंग है, जहाँ पे बहुत ही और टाइट और कॉम्पैक्ट एरियाज हैं और बहुत ही लैक ऑफ हार्ड वायरिंग, यानी कि उसमें वायरिंग की भी बहुत ही कमी होती है, तो ऐसी जगह कूलिंग के लिए हम क्या प्रेफर करते हैं, वॉल माउंटेड fans को प्रेफर करते हैं। So these fans are aptly design for small offices. ये स्मॉल ऑफिसेस के लिए डिजाइन किए गए जो है fans होते हैं ये। उसके साथ साथ huge party halls, warehouses, auditoriums and sometimes even small home kitchens. तो स्मॉल होम किचन्स के लिए भी हम ऐसे fans को यूज करते हैं। उसके बाद आते हैं पेडेस्टल fans. ओके, तो ये जो स्क्रीन पे आप डायग्राम देख पा रहे हैं ये है डायग्राम हमारे पेडेस्टल fan की। पेडेस्टल fan कुछ इस तरीके से दिखते हैं जिनका जो है आ, ये आ, क्या कहते हैं हमारे table fan की तरह ही होता है इसका स्ट्रक्चर, लेकिन इसका जो रॉड होता है ये लंबा होता है। तो ये जो पेडेस्टल fans होते हैं ये बहुत ही इजी होते हैं आउटडोर पर्पस के लिए यूज करने के लिए। तो आउटडोर पर्पस के लिए खास करके ऐसे fans हम यूज करते हैं ऐसे इवेंट्स पे जहाँ पे लार्ज नॉन एयर जो होती है कंडीशन हॉल्स जो होते हैं, as they offer powerful cooling. तो लार्ज नॉन एयर कंडीशन यानी कि जहाँ पे एयर कंडीशनिंग नहीं है ऐसे हॉल्स के लिए हम प्रेफर करते हैं हम ऐसे पेडेस्टल fans को। सो, ये जो fans होते हैं पेडेस्टल fan से बहुत ही वर्सेटाइल होते हैं, they can be easily carried and placed anywhere. अब ये पोर्टेबल होते हैं और इसको बहुत ही इजीली हम कहीं पे भी कैरी कर सकते हैं। आपने देखा होगा शादियों में वगैरह जिस जगह पे कूलर्स या फिर एसी नहीं लगे हुए होते वहाँ पे पेडेस्टल fans का यूज किया जाता है खास करके। उसके बाद आते हैं एग्जॉस्ट fans. अब ये exhaust fans जो होते हैं ये बेसिकली क्या करते हैं, हमारे रूम में से हमारे रूम में से किसी भी गैस को, किसी भी एयर को, स्मेल को जो है बाहर निकालने का काम करते हैं। तो ये ऐसे exhaust fan इसका यूज होता है खास करके। A well designed bathroom cannot stand on its own. It needs to be well ventilated and the state air and out odours expelled. और इसी पर्पस के लिए हम यूज करते हैं किसी भी स्मेल को बाहर निकालने के लिए, या फिर जो इस रूम में या फिर जिस रूम में भी ये लगाया जाता है तो उस रूम की जो एयर है, स्मेल है, उसको बाहर फेंकने का काम ये exhaust fan करता है। ये ना कि किसी को एयर प्रोवाइड करता है फॉर द कूलिंग पर्पस।
So this is exactly what the exhaust fan does. No longer considered a luxury, the exhaust fan is a necessity. और ये बहुत ही नेसेसरी होता है, सबको पता है, क्योंकि किसी ऐसी जगह टॉयलेट्स वगैरह हो या फिर किचन में वगैरह हो, गैस लीकेज के डर से जो है इसको लगाना बहुत ही नेसेसरी हो जाता है। The designs are available will complement your stylish bathroom और किचन। तो इसकी डिज़ाइन जो है बहुत ही वेरियस टाइप्स ऑफ डिज़ाइंस में ये अवेलेबल है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की डिज़ाइंस इसकी आपको मार्केट में मिल जाएगी। तो ये थे कुछ फैंस के टाइप्स। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना ना भूलें ताकि इस तरीके की वीडियोस की regular notification आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।